नमस्कार दोस्तों, आज की इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं कि इलेक्ट्रॉनिक फील्ड और magnetic field क्या होता है। इसके साथ ही हम इलेक्ट्रॉनिक फील्ड और magnetic field में क्या अंतर होता है इसके बारे में भी बात करेंगे। फ्रेंड, magnetic field क्या होती है? चुंबक के आसपास का वो एरिया जो चुंबक की तरह बिहेव करता है उसे हम magnetic field कहते हैं। हम सिंपल भाषा में समझें तो magnetic field चुंबक के आसपास का वो एरिया होता है फ्रेंड जहाँ पर चुंबक का प्रभाव होता है। उस एरिया में अगर मेटल की को लेकर जाते हैं तो वह चुंबक की तरफ आकर्षित होता है फ्रेंड। magnetic field दो तरह से उत्पन्न किए जा सकते हैं फ्रेंड। एक होता है परमानेंट मैग्नेटिक और दूसरा होता है electromagnetic. परमानेंट मैग्नेट वह मैग्नेट होता है जिसमें स्थायी चुंबकीय गुण होता है। जैसे कि बड़े स्पीकर में जो मैग्नेट होता है, जो वीडियो में फोटो में देख सकते हो, वह भी परमानेंट मैग्नेट होता है। परमानेंट मैग्नेट भी अपने पास एक फील्ड उत्पन्न करता है, जैसे कि आप वीडियो में फोटो देख सकते हो। अब हम बात करते हैं electromagnetic. जब हम किसी कंडक्टर के ऊपर कॉपर वायर को लपेटकर उसमें करंट फ्लो करवाते हैं फ्रेंड, तो वह करंट कंडक्टर चुंबक की तरह व्यवहार करता है। इसके चारों एक फील्ड उत्पन्न हो जाता है फ्रेंड, जिससे electromagnetic field कहते हैं। तो फ्रेंड, अब कई लोगों के मन में यह सवाल आएगा कि डीसी करंट फ्लो करवाने पर magnetic field उत्पन्न होगी। हम चाहे एसी करंट फ्लो करवाएं या डीसी करंट, दोनों में कंडीशन में magnetic field उत्पन्न होगी। अब अभी तक हमने यह समझ लिया कि magnetic field क्या है और कितनी तरह से उत्पन्न किया जा सकता है। अब हम इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड के बारे में समझ लेते हैं। फील्ड क्या होता है फ्रेंड? जब किसी कंडक्टर वायर में हम करंट फ्लो होती है तो उसके चारों ओर एक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, जिसे कुछ लोग electric field कहते हैं, जो पूरी तरह गलत है क्योंकि इसे electromagnetic field कहा जाता है। तो फिर आखिर इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड क्या है उसको हम समझ लेते हैं। वह फील्ड जहां पर किसी चार्ज पर बल लगता है
वह electric field कहलाती है। electric field को आपने कई बार पहले भी फील कर रखा होगा, जिसका अगर हम आपको एक कॉमन उदाहरण बताएं तो बचपन में जब हम कभी आप स्केल को अपने बालों में रगड़ कर कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों के पास ले जाते थे तो आपने देखा होगा कि कागज़ के टुकड़े स्केल के चिपकने लग जाते थे। वो यह सब इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड के कारण ही होता है फ्रेंड। अब आपके मन में यह सवाल आएगा कि आखिर यह इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड कैसे उत्पन्न हो गया। तो फ्रेंड, जब आप स्केल के को बालों पर रगड़ते हो तो बालों से स्केल पर कुछ चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। इसलिए आप जब इसे अवशेषित स्केल को कागज़ के टुकड़ों के पास लेकर जाते हो तो वह स्केल कागज़ को अपनी तरफ आकर्षित करती है फ्रेंड। अब हम बात करते हैं चार्ज पार्टिकल क्या होते हैं और कैसे उत्पन्न किए जाते हैं। फ्रेंड, हमें यह तो पता है कि हर चीज़ छोटे से छोटे कणों से मिलकर बनी होती है। किसी भी ऑब्जेक्ट का छोटे से छोटा कण जिसको हम आगे और तोड़ नहीं सकते और परमाणु कहा जाता है। फ्रेंड, परमाणु को भले ही आगे तोड़ा ना जाए सके, लेकिन उसमें तीन चार्ज मौजूद रहते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों परमाणु के केंद्र में रहते हैं फ्रेंड, लेकिन इलेक्ट्रॉन परमाणु के बाहर वाली कक्षा में रहते हैं, जैसे कि आप वीडियो में फोटो देख सकते हो। तो फ्रेंड, जब भी हम किसी चीज़ को रगड़ते हैं तो घर्षण के कारण परमाणु में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं। जब किसी ऑब्जेक्ट में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं तो उसे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और जितने इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन वह वस्तु वापस लेने की कोशिश करती है और इसी इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करने के लिए वह वस्तु अपने आप पास वाले इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड जनरेट करती है फ्रेंड। वहीं अगर किसी वस्तु पर घर्षण के कारण इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं तो वह वस्तु नेगेटिव चार्ज हो जाती है और उसी कंडीशन में वह वस्तु इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने के लिए अपने आप पास इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड जनरेट करती है फ्रेंड। फ्रेंड, हमने यह तो समझ लिया कि चार्ज क्यों होता है और कैसे उत्पन्न होता है। अब हम समझ लेते हैं कि इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड कैसे उत्पन्न होता है। इलेक्ट्रॉनिकल फील्ड कैसे उत्पन्न होता है, जैसे कि हमने पहले बताया कि जब कभी किसी वस्तु पर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं तो वह इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने की कोशिश करती है और इसलिए ही जब हम बालों में स्केल को रगड़ते थे तो बालों का स्केल पर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ जाते थे और फिर जब हम इस चार्जल स्केल को कागज़ के टुकड़ों के पास ले जाते थे तो यह स्केल कागज़ के टुकड़ों को अपनी तरफ आकर्षित करने लगती थी ताकि वह अपने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कागज़ के टुकड़ों को दे सके। तो फ्रेंड, अभी तक हमने इलेक्ट्रॉनिक फील्ड और magnetic field क्या होता है इसको अच्छे से समझ लिया है। चलो इलेक्ट्रॉनिक फील्ड और magnetic field में अंतर की बात कर लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक फील्ड यह चार्ज पार्टिकल के कारण उत्पन्न होता है, magnetic field यह मैग्नेटिक के कारण उत्पन्न होता है। इलेक्ट्रॉनिक फील्ड इसकी यूनिट न्यूटन पर कूलाम होती है और magnetic field इसकी न्यूटन टेस्ला या गैस होती है। इलेक्ट्रॉनिक फील्ड यह इलेक्ट्रोमीटर का उपयोग करके मापा जाता है। magnetic field यह मैग्नोमीटर का उपयोग करके मापा जाता है। तो उम्मीद है फ्रेंड आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद फ्रेंड।